हाई फ्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल वांग्शन क्यू लव स्टोरी तो चलिए फ्रेंट्स हम अपनी स्टोरी आई वांट टू सिलीब वीडियो का नेक्स बास शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले प्लीज फ्रेंट्स अगर आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आ रही है तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए, सस्क्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए तो चलिए पता नहीं आप लोग subscribe क्योंने हैं प्लीज आप subscribe कीजिए जब आप subscribe करते हैं और कमेंट करते हैं तो बहुत अच्छा लगए ऐसा लगता है कि हम जो कुछ लिख रहे हैं वो आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज कमेंट भी कीजी और सुस्क्राइब भी कीजी और लाइक भी कीजी तो चलिए अब हम अपनी स्टोरी का पार्ट शुरू करते हैं हमने लास पार्ट में देखा था कि एड़ो और जान कंपेनी में चल रही उस पर बिलीव ही नहीं हो रहा था वो कहता है मुझे तो पता ही नहीं था कि कंपेनी में ये सब भी हो सकता है ये वो जान से कहता है जान तुम्हें मेरी इस काम पुछ पता लगाने में हेल्प कलनी होगी लेकिन तुम जानते हो न ये कम बहुत रिस्की है इसलिए तुम्हे अपना ख्याल भी रखना होगा जान हम कह देता है दोनों कंपिनी के बारे में तोड़ी दिर बाद करते हैं अब हम नाइट का सीम देखते हैं नाइट में जान और इबो दोनों ही डिनर कर रहे थे तब ही इबो का फोन बचनी लगता है इबो फोन पिक अप करता है तो वो देखता है फोन सेकेटरी जो का था जैसे इबो फोन उठाता है तो सेकेटरी जो हलो करता है और इबो से कहता है सर कल फोरन क्लाइट के साथ आपकी मीटिंग है तो आपको company जल्दी आना होगा इबो भी हूं कहता है और थोड़ी दूर वो दोनों फाइल के बारे में बात कहते हैं फिर इबो फोन रख देता है तभी वो जान की तरफ देखता है जान इबो से कहता है क्या हुआ तो इबो कहता है मैं कल मुझे वांग cooperation जाना होगा मेरी बहुत urgent meeting है इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम career company में काम समा लेना जान बड़ी बड़ी आखे करके इबो को देखता है और कहता है क्या मैं इबो कहता है हाँ तुम तुम जान कहता है बिल्कु नहीं और एक smile करता है दोनों डिनर फिनेश करते हैं और अपने रूम में जाते हैं दोनों बैट पर जाके लेट जाते हैं जान को अपनी बड़ी में भी थोड़ा pain फिल हो रहा था इसलिए उसका face थोड़ा different था इबो जान की तरफ देखता है उसे भी महसूस हो जाता है तो जान से पूछता है जान क्या तुम ठीक हो तो जान इबो की तरफ देखता है और उसका चेहरा पूरी तरीके से red हो गया था वो इबो से क्या कहे बस सरम की वज़े से हम कह देता है और अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लेता है इबो ये देखता है और एक स्माल करता है वह दीरे से जान के पास जाता है और उसकी बेस्ट से उसे खीच कर अपने पास कर लेता है वह उसके चेहरे को अपनी तरफ करता है जान इबो की तरफ देखता है इबो भी जान की तरफ देखता है वो उसके हैड को अपनी चेस्ट पर रख लेता है एक पल के लिए तो जान पूरी तरीके से स्वंट हो जाता है वो इबो की तरफ देखता है लेकिन इबो उसके फोरट पर एक किस कहता है और कहता है बहुत नाइट हो चुकी है नहीं चलता है, अब हम मॉर्निंग का सीन देखते हैं, इबो हाज जल्दी उठके आता, क्योंकि उसकी मीटिंग थी, वो उठता है तो जान की तरफ देखता है वो जान की तरफ देखता है और एक स्माइल करता है वो दीरे सोरता है और वाश रूम में जाता है वो मौनिंग रूटिन कम्प्लीट करता है शार लेता है और रेडियो कर बाहर आता है वो फिर जान की तरफ देख रहा है जो अब भी भी बहुत गहरी निन में सो रहा था जान एक स्माइल करता है और रूम से बाहर जाने को होता है लेकिन जैसे ही वो रूम से बाहर जाता है वो बापस रूम में आता है और जान के पास बैठ जाता है वो जान को देखता है फिर जान के फोरट पर किस कहता है उसकी लिप्स पर एक छूटा सा किस कहता है और एक पेन और पेपल लेता है और उस पर एक नोट लिखता है और एक स्मायल करके वहाँ से चला जाता है अब हम थोड़ी दिरबाद का सीन देखते हैं जान उठता है वो बैट पर देखता है लेकिन एबो नहीं था फिर बैट रूम में चार तरफ देखता है यह वो उसे कहीं नहीं दिखता तब ही उसकी नजर अपने के पास की टेबल पर रखे एक नोट पर जाती है वो उसे पढ़ने लगता है उसमें जान ईबो ने लिखाता है जान मेरी मीटिंग है इसलिए मैं जल्दी जा रहा हूँ हाँ तुम अपने ख्याल रखना और अच्छे से अपिस जाना बहार मेरी गाड़ी खरी है वो लेके जाना हाँ और हाँ ब्रेकफास्ट जरूर करना ठीक है ऐसा कहता है ऐसा वो नोट पढ़के जान के चेहरी पर तो एक स्माइल आ जाती है वो उठता है और शीदा वाश्रूर में चला जाता है वो रड़ी रेडियो के नीचे आता है तो मीड उसे ब्रेकफास्ट शर्प करती है जान ब्रेकफास्ट करके ओपिस पहुँचता है जैसे ही वो उपिस के पास पहुचता है उसे वहाँ सेकेटरी जो दिखाई देती है वो सेकेटरी जो को देखता है तो एक पर के लिए तो शौक हो जाता है लेकिन फिर भी वो उन्हें गुट मॉनिंग कहता है सेकेटरी जो भी एक स्माइल करते है और जान को good morning कहते हैं जान जो से पूछता है आप यहां तो security जो कहते हैं आहां सर ने मुझे आपकी help के लिए भीजाए जान एक smile करता है और दोनों अंदर जाते है जान अंदर जाता है तो देखता है वहसां उसकी तरफ ही आ रहा था जान वहसां को देखता है दोने एक दूसरे को hug करते है वहसां कहता है जान क्या हुआ तो जान कहता है कुछ भी नहीं तो वहसां कहता है तुम्हारा चेहरा तोड़ा different है तभी जान कहता है का का बिल्कुर नहीं तो जान कहता है हुएसां कहता है अरे मैं तुमाझ जाकर आ तब है हुएसां कहता है उस दिन तुम सर के साथ गए थी न क्या हुआ सर तुमें किसलिए लेके गए थी विचारा जान हुएसां से क्या कह अपने दोस्तों से कुछ भी जूट नहीं बोलना चानता था वो हैसां की तरफ देखी रहा था कि उसे क्या कहे वो कहता है कुछ नहीं बस उन्हें किसी फाइल के बारे में मुझसे बात करनी थी तब ही सेकेटरी जो जान के पास आते हैं और उसे कहते हैं सैने आये फाइल आपके लिए बिजबाई है आप इसे एक बार देख ले सैने के केबिन में जाकर बिचारा जान वो हैसां की तरफ देखता है हैसां भी जान की तरफ देख रहा था वो एकदम शोकिंगली देख रहा था जान एक अपवर्ट से स्माइल करता है और जो के साथ इबो के केविन में चला जाता है जान फाइल चेक करता है और उसे इबो के टेबिल पर रख देता है वो मिरर से बाहर देखी रहा था कि तब ही उसकी नजर मिस्टर चाओ पर जाती है चाओ जो चुपके से कंपिनी के पीछ वाले प्लेस पर जा रहे थे जान ये देखता है तो एक पन के लिए वो सुचता है मिस्टर चाओ यहां क्या करें उन्हों ने तो कंपिनी को बेज़ती है न ऐसा मन में सुचता है तब ही उसे इबो की बात याद आने लगती है वो सेकुर्टी जो से कहता है मैं अभी आता हूँ आप तोड़ा इस फाइल को देख लीजी ऐसा कहता है और वो फाइल सेकुर्टी जो के आथ में देखे वो जल्दी से ऑफिस से बहार निकलता है वो मिस्टर चाओ का पीछा करने लगता है जान देखता है कि मिस्टर चाओ कंपीनी के पीछे वाला प्लेस जहां किसी को भी जाना अलाव नहीं था क्योंकि वहां कोई नहीं जा सकता था तो जान देखता है कि मिस्टर चाओ वहां जा रहे थे चाओ वहां पीछे पड़े उस खाली गुदाम में पहुशती हैं जानतों ये सम देखे एकदम शौक रह जाता है वहां कुछ लोग थी मितर चाओ आ जाते हैं और कुछ लोग जो आपस में बातें कर रहे थे चाओ उन लोगों से कहते हैं किया सारा काम अच्छे से हो गया तब ही वो लोग कहते हैं हाँ हमने सारा माल पैक कर दिया है तब ही चाओ कहता है हाँ जल्दी करो इसे डिलेवर करने में अगर किसी को पता चल गया न कि हम खिलोनों में ड्रक्स रख कर बेशते हैं तो हमारी मुश्किलें बढ़ जाएंगी तब ही एक परसन कहता है आप टेंशन न लो सर हमने सब कुछ ऐसे पैक किया है कि किसी को भी हम पर कोई शक नहीं होगा जान ये सब सुनता है तो उसके तो होश उड़ जाते हैं तो पूरा शौक तो हो चुका था वो मन में सुचता है हमारी कंपिनी में ऐसा कुछ चल रहा है और हमें पता तक भी नहीं है जान अब तो पूरी तरीके से घवरा जाता है बहुत जैसी वहाँ से जाने को होता है कि तब ही उसका फोन बचने लगता है उसकी फोन की अवाज सुनके वो सारे लोग उस तरफ देखते है तो उन्हें जान दिखाई दीता है तब ही चाव कहता है जल्दी से उसे पकड़ो जान भाग नहीं वाला था लेकिन उसमें से एक परसन जल्दी से भाग कर जान का हाथ पकड़ लेता है और वो सारे लोग जान को पकड़ के अंदर ले आते हैं वो लोग जान को पकड़े हुए थे तब ही चाव जान को देखता है और कहता है जान तो तुम यहां क्या कर रहे थे तब ही जान कहता है चाव से मुझे बिल्कुल भी यकिन नहीं होता कि तुम इतने गटिया इंसान हो तुम ऐसा काम कहते हो तुम लोगों की जान के साथ खेलते हो तब ही वो परसन एक स्माइल कहता है और कहता है तुमने अच्छा नहीं किया हमारा ये सीक्रेट जान के रो तुम जानते हो ना इसके बदले, तुमारी जान भी जा सकती है, जान ये सुनता है, ते पर के लिए घबरा जाता है, लेकिन वो कहता है, ये सब ठीक काम नहीं है, तुम्हें इसे रुखना होगा, तभी वो कहता है, तुम कौन होते हो में रुखने वाले, ऐसा कहता है, और जान की चिक्स पर एक से पिजवाओ और तभी उसमें से एक परसन कहता है इसका जो कुछ करेंगे बाद में तुमने देखा है कि इतना ब्यूटिफुल है क्योंना इसके साथ थोड़ी देर खेला जाए ऐसा कहता है और वो आपस में हसने लगती है तभी चाओ कहता है जो करना है जल्दी करो इसके स गलत तरीके से चूने लगता है जान की आँखों से आंसु आ रहे थे जान पहुंचों से चिलाता है दूर उटो मुझसे चूना मत यहनि कहा न दूर रहो पर वो परसन हसे जा रहा था जैसे ही वो परसन जान को चूता है जान उससे दूर होता है जान उसकी तरफ अलग तर पर फिसे एक स्लैप मार्ग देता है और वो कहता है तुम हमें इस तरीके से क्या देख रहे हो जान तो पूरी तरह सौप्ड हो चुका था जान को तो जैसे ऐसा लग रहा था कि बस ये उसके आखरी पल है एक परसन फिर से कहता है क्यों ना इसके साथ थोड़ी तर खिला इसकी स्किन तो लड़कियों से भी ज्यादा अच्छी है ऐसा कहके वो उसके पास हाथ ले जाने लगता है लेकिन तबी उसी परसन के चेहरे पर ऐसा पंच परता है कि वो परसन जान से दूर जाके गेता है जब वो ये देखता है कि सामने लेन बांग इबो है तो उसकी तो उसको भी एक जूर का पंच मारता है इबो के पंच से वो परसन बहुत दूजा के गिरता है और इबो जल्दी से जान को अपनी तरफ खीच लेता है और उसे अपनी बाहों में भाह लेता है इबो जान को अच्छे से बिठाता है और वो चाओ के पास जाता है वो चाओ को पुरी वोडी शिवर करने लगी थी उससे तो कुछ होशी नहीं था। जान उनको खूमाता है तब इमाम पुलिश आ जाती है और उन सब को पकड़ ले जाती है इबो जल्दी से जान के पास जाता है और जान को अपनी बाहों में भर लेता है जैसे इबो जान को हक करता है जान इबो की बाहों में ही बेवोश हो जाता है इबो जब जान को ऐसे दे और इबो से कहते हैं, शायद किसी शौकी बज़त से वो बेवोश हो गए है, थोड़ी तेर में उन्हें होश आ जाएगा, आप उन्हें घर लेके जा सकते हैं, इबो को थोड़ा रिलेक्स होता है, फिर इबो जायके जान के पास बैठ जाता है, वो जान के चेहरे को देखता ह और उसे सहलाने लगता है, तबी दीरे दीरे, जान को होश आने लगता है, वो इबो को देखता है, और जल्दी से इबो को हग कर लेता है, इबो की जान की आँखों से आंसु आ रहे थे, इबो कहता है जान, देखो, तुम बिल्कुल ठीको, टेंशन मतलो, मैं हूना तुमा का सीन देखते हैं दोनों बैट पर थे जान इबो को देख रहा था इबो भी जान को देख रहा था जान की बोड़ी अभी भी तर में थी उसकी बोड़ी तोड़ी तोड़ी शिवर कर रही थी तब भी इबो उसे अपनी पास लेता है और उसे कहता है जान क्या हुआ है तुम क्यों डर रहे हूँ मैंने कहा ना मैं हूँ तब ही जान के आँकों से आज सुआने लगते है वो इबो से कहता है अगर आप नहीं आते तो आप जानते हैं न वो लोग मेरे साथ कुछ भी कर सकते थे वो कितनी गंदी गंदी बातें कर रहे थे मुझे लेकि आपको पता है तो इपो कहता है तो मेरे उत्रुए तुम्हें कोई कभी टच नहीं कर सकता पता है न यसा कहता है और जान को अपने आप बहाँ में बहाँ में भर लेता है उसे एक डाइट हक करता है जान भी इपो को बैख हक करता है तबी ईबो ज Yan के गालों को सहलाने लगता है तबी ज़ान पूछता है पर आपको कैसे पता चला कि मैं वहां हूँ मैने तो किसी को नहीं बताया था कि मैं चाओ का पीछा करते करते हैं उसके पीछे जा रहा हूँ तो ईबो एक स्मायल करता है और कहता है मैंने तुमारे फोन में ट्रेकर लगा दिया था ताकि तुम जहां भी जाओ मुझे तुमारी लोकेशन पता चलती रही कि तुम कहा हो इबू जान एक स्माइल करता है और इबू की तरफ देखता है सड़नली इबू जान की लिप्स की तरफ देखता है पता नहीं इबू को क्या हो जाता है वो इबू को जान को लिप्स को सड़नली केप्चर कर लेता है एक पल के लिए तो जान थोड़ा शोक हो जाता है जिकिन थोड़ी देर बाद जान भी इबू के उसको रिस्पोंस करने लगता है दोनों एक दूसरे को बूर्ली तरीके से किस कर रहे थे खिस बहुत ही होट और डीप होता जा रहा था दोनों एक दूसरे के लिप्स को सक लेक बाइट करते हैं दोनों एक दूसरे के लिप्स बूरी तरीके से सक कर रहे थे दीरे दीरे ये वो अपनी टंग जानके माउथ में अंदर स्लाइट कर देता है एंटर कर देता है दोनों की टंग एक दूसरे के साथ फाइट कर रही थी दोनों एक दूसरे की टंग को सक करने लगते हैं दोनों जब ब्रेथलेस होते हैं तो एक दूसरे को छोड़ देते हैं दोनों गहरी-गहरी साथ से ले रहे थे और ये दूसरे की तरफ देखे जा रहे थे तो फ्रेंट्स, नेक्स पार्ट हम कल देखेंगे, मुझे पता है, मुझे बहुत सारी गालिया पढ़ने वाली हैं पर फ्रेंट्स प्लीज बागी पार्ट मैं कल एक्स्प्लेइन करूंगी तू बाबाई, ठीक है